सुशांत की मौत के बाद पूरा देश इस बात की टकटकी लगाए हुए बैठा है कि सीबीआई के पास कोई ठोस सबूत मिले जिससे सुशांत का असली कातिल सलाखों के पीछे जा सके। जी हां दोस्तों, अब आपको खुश होने की जरूरत है, सबूत मिल चुका है। मैं जिक्र कर रहा हूं Sushant Singh Rajput के आखिरी कॉल रिकॉर्डिंग की। मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, लेकिन इसके पहले आपको बता दें कि सुशांत के मर्डर के बाद सीबीआई इसी कोशिश में थी कि सुशांत का मोबाइल आखिर है तो है कहां, वो कौन कातिल है जिसने सुशांत के मर्डर के बाद उनका मोबाइल फोन भी सीज कर लिया और उसके बाद उस मोबाइल फोन का गलत इस्तेमाल कर रहे थे। सुशांत के मर्डर के बाद जिस तरीके से उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पर फॉलोइंग बढ़े, ये वाकई में आश्चर्यचकित करने वाला बात है। सीबीआई पूरी तरीके से हरकत में आ गई थी, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ी खबर यही है कि सीबीआई को Sushant Singh Rajput का मोबाइल फोन मिल चुका है और किसके पास से मिला है मैं वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन सुशांत के आखिरी कॉल रिकॉर्डिंग भी मिल चुकी है। मैं आपको पूरी जानकारी इस video में देने जा रहा हूं कि Sushant Singh Rajput ने आखिरी बार किनसे बातें की थी, क्या बातें हुई थी, किस चीज को लेकर बातें हुई थी। यह बहुत ही संगीन मामला है और पूरा देश जानना चाहता है। शॉर्ट में बता देता हूं कि Sushant Singh Rajput के पास जो आप इस video में मोबाइल देख रहे हैं, इसी मोबाइल की तलाश सीबीआई को थी और सुशांत के मर्डर के सात महीने बाद यह मोबाइल siddharth pithani के पास से मिला है। वही siddharth pithani जो सुशांत का सबसे करीबी था और सबसे बड़ा राजदार भी, और पूरा देश उन पर आज भी सवाल खड़ा कर रहा है कि सुशांत के मर्डर के पीछे इनका ही हाथ है। आप तस्वीर में आसानी से देख सकते हैं कि किस तरीके से siddharth pithani के हाथ में Sushant Singh Rajput का मोबाइल है। मोबाइल जब्त होने के बाद बड़े सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि सुशांत के मर्डर के बाद जिस तरीके से siddharth pithani ने उनका मोबाइल ले लिया, उसके बाद सीबीआई लगातार उसको ढूंढ रही थी, लेकिन siddharth pithani उसको छुपाए रखा और उसके बाद जिस तरीके से उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पर गतिविधियां चली, ऐसे में अब क्लियर हो गया है कि siddharth pithani ने सुशांत के मोबाइल में जितने भी सबूत थे उसको मिटाया और उसके बाद उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स के भी सबूत को मिटाया। यह वाकई में बहुत ही गंभीर विषय है और जिस तरीके से Sushant Singh Rajput मर्डर मामले में एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं, कुछ दिनों से सीबीआई खामोशी से इस पूरे मामले की जांच कर रही थी, लेकिन एकाएक धमाका होना यह वाकई Sushant Singh Rajput के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, Sushant Singh Rajput के आखिरी कॉल के बारे में मैं जिक्र कर रहा हूं कि सुशांत ने आखिरी बार किससे बातें की थी, क्या बातें की थी, ये वाकई में पूरा देश जानना चाहता है। Sushant Singh Rajput का जो आखिरी कॉल डिटेल आया है वो तेरह जून का कॉल डिटेल है और उसमें आखिरी बार उन्होंने, जी हां, आखिरी बार उन्होंने उदय सिंह गौरी से बातें की है। उदय सिंह गौरी एक टैलेंट मैनेजर है और लगातार जो बातचीत के दौरान जो खुलासा हुआ है ये वाकई में आपके कान को एक बड़ा झटका दे सकता है। Sushant Singh Rajput एक प्रोजेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, वही प्रोजेक्ट जो पूरा देश कह रहा है कि सुशांत की मौत के बाद वो प्रोजेक्ट अधूरा रह गया। और फिर जो सवाल खड़े हुए वो अक्षय कुमार पर सवाल खड़े हुए कि Sushant Singh Rajput के प्रोजेक्ट को अक्षय कुमार ने हथिया लिया है, उसको पूरा करके ये कंपनी का मालिक बनना चाहते हैं। जिस तरीके से एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता ने इस बात का दावा किया है कि Sushant Singh Rajput के अधूरे प्रोजेक्ट को चुरा लिया गया है, अब शक अक्षय कुमार पर है। शक अक्षय कुमार पर क्यों जताया जा रहा है, इसका भी खुलासा मैंने इस video में किया है, पूरी पड़ताल की है और पूरा सबूत रखा है कि किस तरीके से Sushant Singh Rajput मामले में अक्षय कुमार बुरी तरीके से फंस रहे हैं। जी हां, सुशांत के t shirt ने अक्षय कुमार को फंसा दिया है। जिस तरीके से दावा किया जा रहा था कि अक्षय कुमार लगातार एक ऐप पर काम कर रहे हैं और वो ऐप फौजी ऐप है जो कि 26 जनवरी को लॉन्च होने वाला है। दोस्तों, मैं आपको सुशांत की आखिरी कॉल रिकॉर्डिंग भी सुनाऊंगा, लेकिन इस video में इस बात का भी खुलासा हुआ है कि Sushant Singh Rajput के t shirt ने किस तरीके से अक्षय कुमार को फंसा दिया है। सुशांत का जो ऐप था वो प्रोजेक्ट अधूरा था, उस प्रोजेक्ट को अक्षय कुमार ने किस तरीके से चुराया है, इसको भी मैंने क्लियर कर दिया है। सुशांत की मौत का अक्षय कुमार कनेक्शन, ये बातें लंबे वक्त से चल रही थी, अब इस बात में दम नजर आ रहा है। जी हां, इस बीच एक ऐसा सबूत आया है जिस पर यकीन करना किसी को भी मुश्किल हो सकता है। Sushant Singh Rajput t shirt पहनती थी और t shirt में कुछ ना कुछ लिखा होता था या फिर उसमें कुछ सिंबल होते थे, उस सिंबल का बड़ा ही महत्व होता था या फिर जो चीजें लिखी होती थी उसके मायने भी बड़ा अजीब हुआ करती थी। अब मैं बताता हूं कि Sushant Singh Rajput के t shirt का मैं जिक्र क्यों कर रहा हूं, उस t shirt से अक्षय कुमार का क्या कनेक्शन है, अक्षय कुमार की कंपनी का क्या कनेक्शन है और अक्षय कुमार के स्टेटमेंट का क्या कनेक्शन है। Sushant Singh Rajput ने एक t shirt पहना था, t shirt में क्यूब आकार था। साइंस में इसे बड़ा ही महत्व दिया जाता है, लेकिन अब मैं आपको बताता हूं कि बार-बार मैं इस क्यूब आकृति का जिक्र क्यों कर रहा हूं। अब मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूं। Sushant Singh Rajput की t shirt पर क्यूब आकृति थी और उस क्यूब आकृति का अक्षय कुमार का क्या कनेक्शन है। जी हां, अक्षय कुमार ने सुशांत के मौत के कुछ दिनों बाद इस बात का ऐलान किया था कि हम फौजी नाम का ऐप लॉन्च करेंगे जो कि gaming app होगा, और यह ऐलान पबजी के बंद होने के तुरंत बाद था। और दूसरा एंगल यह है कि Sushant Singh Rajput एक ऐप पर काम कर रहे थे, वो ऐप सीक्रेट था, किसी को पता नहीं था कि सुशांत किस ऐप को लेकर काम कर रहे हैं, और जो आकृति उनके t shirt पर थी उसी आकृति का सिंबल उस कंपनी के पास है। जी हां, ncore games कंपनी के पास है जो कि अक्षय कुमार के सहयोग से फौजी नाम का ऐप तैयार कर रहा है। अब बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि Sushant Singh Rajput जिस ऐप पर काम कर रहे थे वो ऐप अब किसके पास है, वो प्रोजेक्ट अधूरा था। वाकई में सवाल कुछ लोग ये खड़ा कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस बात का जिक्र किया गया है कि Sushant Singh Rajput के ऐप को ही अक्षय कुमार ने चुरवाया है और वो प्रोजेक्ट अक्षय कुमार खुद पूरा करके इस कंपनी का मालिक बनना चाहते हैं। और जो Sushant Singh Rajput के t shirt पर क्यूब आकृति का जो निशान है वो निशान फौजी ऐप बनाने वाली कंपनी का लोगो है। अब बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि क्या सुशांत के उस ऐप को चुरा लिया गया? क्या इसके पीछे अक्षय कुमार का हाथ है? ये वाकई में जांच का विषय है। सुशांत के t shirt के सिंबल का अक्षय कुमार की कंपनी से मेल खाना हो सकता है कि यह महज संयोग हो, लेकिन वाकई में जांच का विषय है। ऐसा लग रहा है कि सुशांत के कातिलों को जल्द ही फांसी की सजा होगी। जिस तरीके से उन्होंने एक युवा और मेहनती कलाकार को मौत के घाट उतार दिया, प्रशंसकों के उम्मीदों पर पानी फेर दी, उसे सजा तो होनी चाहिए और वो सजा फांसी की सजा होनी चाहिए। दोस्तों, शेर दो कदम पीछे हटता है, इसका मतलब नहीं कि वो डर गया। वो दो कदम पीछे इसलिए हटता है कि वो हमला के लिए खुद को तैयार करता है। जी हाँ, सीबीआई भी अब यही कर रही है। इस पूरे मामले में कुछ दिनों से सीबीआई खामोश थी क्योंकि कोई चीजें, कोई प्राइवेसी चीजें लीक ना हो। जी हाँ, कई चीजें होती है जो कि जांच में सहयोग देती है। अगर वो चीजें बाहर आ जाए तो जांच में पूरी तरीके से खलल पड़ सकती है। ऐसी स्थिति में सीबीआई को खामोश होना बहुत जरूरी था। अब ऐसा लग रहा है कि Sushant Singh Rajput मामले में सीबीआई काफी ज्यादा एक्टिव हो गई है। उन्होंने पीएमओ को जो खत लिखा है, उस खत में तीन पॉइंट दिए हैं। ये वाकई पूरे देश के ही नहीं, पूरी दुनिया के सुशांत के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है। उम्मीदें जग गई है, सीबीआई कुछ कर रही है, इससे क्लियर हो गया है। दोस्तों, सत्य की हमेशा विजय होती है। ऐसा लग रहा है कि सुशांत का कातिल जल्द ही सलाखों के पीछे होंगे। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि Sushant Singh Rajput के पक्ष में जो हम आवाजें बुलंद कर रहे हैं, उनको न्याय दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी मदद हो सके। video को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।